अकोला के पुराना शहर थाना शेत्र में कल देश राम मामूली सा विवाद हुआ उसके बाद दो गुटोबे हिस्सक जड़प हुई है इस गौरान कई गारियों में तोपोर और आमजनी की गई है हिंसा में एक शक्स की मौत की खबर भी मिल रही है अकोला के SP संदीप भूगे ने कहा है कि सिती को कंचोल में करने के लिए लाके में कर्फ्यू लगा दिया गया है अकोला में हिंसा के बाद कर्फ्यू लागू है ये SP का कहना है फिलहाल मौके पर सिती नियंतरन में है क्योंकि भारी पुलिस बल की तैनाती जो है वो देर रात के बाद वहाँ पर कर दी गई हिंसा में एक शक्स की मौत की खबर मिल रही है कई घायल हुए है और हिंसा भड़काने के आरोफ में अभी तक 25 की गिरफतारी हो चुकी है यारी 25 लोगों को दिरफतार किया जा चुका है 120 लोगों के खिलाफ FIR दर्ज की जा चुकी है खालाप पर कंच्रोल करने के लिए भारी पुले स्पोर्स जो है वो बुलाया गया है दरसल ये पूरा मामला क्या है ये आपको बता दे धर्म गुरू पर टिपणी करने पर हिंसा जो है वो भड़क उटी थी किसी शक्स ने किसी समुदाविशेस के धर्म गुरू को लेकर वाट्स अप स्टेटस लगाया था या टिपणी की गई थी जिसको लेकर दो गुट आमने सामने भिड़ गए अकोला में किस तरीके से हिंसा हुई ये तस्वीर देर रात के हम आपको दिखा रहे देखिए गारियों में जम कर तोड़ तोड़ की गई आगजनी की गई है और 25 लोगों को अब तक गिरफतार किया जा चुका है अब ही क्या हालात पर क्या कुछ जानकारी दी है वो जरा आपको सुनवाते हैं सुनिए हलो संदीब सर्जेवात हुई है अभी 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 परिशिती शांसता पूर्वस है तो यहां पर हमने परिशिती के ऊपर पूरा कंट्रोल आया है अभी तक यह वेरिफिकेशन चल रहा है एक डिसीज है और वो इसी गटना में की मोत हुई है अभी आपको बता सकते हैं कितने लोगों पर अखार अभी आपना काम कर रही है और यहां पर कर्फी भी लगा दिया है तो अकोला के स्पी को आप सुन रहे थे उन्होंने कहा कि फिलहाल जो है एक शुक्स के मौत के खबर मिल रही है कई घायल है और फिर कितनी दर्ज हुई है या कितने लोग गिरफतार किये गया है यह आकड़ा बाद में ही बताता हैंगे हाला कि गिरफतारिया हो रही है हो आकास्थ की बताताओत के अपिल में है यह जोग कितने ओलल जाही जावा भосьको अ हुआ का त된 में है यह जढ़र में है एक जावला जोग आक का है घर